अस्सलाम वालेकुम वेलकम है आप सभी का इस नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं cluster university Srinagar academic session 2022 four year इंडे four year three plus one honours जो बैचलर्स डिग्री प्रोग्राम है उसका और इंटीग्रेटेड फाइव ईयर कोर्सेज का जो कट ऑफ होगा इस साल, उसके बारे में हम थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको देंगे। तो वीडियो को आप पूरा देख लीजिए। अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और डिस्क्रिप्शन में telegram ग्रुप की लिंक है, वहाँ से जाके आप हमारी telegram पर भी जुड़ सकते हैं। तो देखिए, अगर आपको पता होगा जिस टाइम नोटिफिकेशन आई उस टाइम क्लियर मेंशन हो गया clusteruniversity Srinagar की तरफ से कि इस साल जो है वो एंट्रेंस नहीं होगा, इस साल जो है मेरिट बेस पे selection होगी। और सेम कश्मीर यूनिवर्सिटी का जो परसों फाइव ईयर इंटीग्रेटेड कोर्सेज का जो नोटिफिकेशन आई दो डिपार्टमेंट्स की थी, तो उसमें भी मेंशन था कि selection जो है वो मेरिट के बेस पे ही होगी, ट्वेल्थ के मार्क्स के बेस पे। अब उसमें वजह क्या है वो तो हमें पता नहीं है। तो ये जो फैसला clusteruniversity Srinagar का है ये कुछ हद तक सही है और कुछ हद तक गलत है, क्योंकि जो बाकी सालों जो मेरिट बेस पे selection नहीं होती थी, एंट्रेंस बेस पे होती थी, तो वो कुछ हद से ठीक थी। अब जो है सो है, हमें उसको जो है डिस्कस नहीं करना है, हमें अपने टॉपिक पे जो है वो डिस्कस डिस्कशन करनी है। तो दो दिन पहले मैंने सिलेबस के बारे में एक वीडियो डाला था, तो स्टूडेंट परेशान हो गए तो कि अगर selection जो है वो मेरिट बेस पे है तो सिलेबस को हमें क्या करना है। देखिए, काफ़ी सारा कमेंट्स आए थे पिछले वीडियोस में और telegram पे भी मैसेजेस आए थे कि हमें सिलेबस बता दो किस टाइप का सिलेबस आता है एंट्रेंस में, तो उसीलिए हमने वो वीडियो डाला। आप उसमें टेंशन मत लो, selection जो इस साल है वो मेरिट के बेस पे आपके ट्वेल्थ के मार्क्स के बेस पे ही होगी। एंट्रेंस इस साल होने वाला नहीं है। एक तो सेशन लेट है या कोविड की वजह से उन्होंने जो है एक दो साल कॉलेजेस वगैरह बंद रहे, उसकी वजह से उन्होंने किया जो किया सो किया, हमें उसके साथ कुछ भी नहीं है। तो हम बात करते हैं सिलेबस की, सॉरी सिलेबस नहीं, कट ऑफ की कि कट ऑफ क्या हो जाएगा। देखिए, अगर आप यूट्यूब पे चेक करें वीडियोस कट ऑफ के बारे में तो बहुत सारे वीडियोस आपको मिलेंगे। वहाँ पे कोई कहता है कि 80 मार्क्स जो है ट्वेल्थ में जिसके 80 परसेंट मार्क्स हैं वो, वो उसकी selection होगी, 70 परसेंट, सिक्सटी परसेंट, फिफ्टी परसेंट। देखिए, कट ऑफ के बारे में आपको कोई कोई भी नहीं कह सकता। कट ऑफ का प्रोसीजर मैं बता देता हूँ आपको, कट ऑफ किस हिसाब से होगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी स्टूडेंट को ऑनर्स करना है बॉटनी में या बायोकेमिस्ट्री, केमिस्ट्री में, फॉर एग्जांपल हम केमिस्ट्री की बात करते हैं, किसी स्टूडेंट को ऑनर्स करना है केमिस्ट्री में या इंटीग्रेटेड करना है केमिस्ट्री में, तो उसको जो selection होगी वो केमिस्ट्री के मार्क्स को देख के selection हो जाएगी। वहाँ पे जो है जिस हिसाब से उसकी परसेंटेज केमिस्ट्री में होगी उसी हिसाब से उसका मेरिट बन जाएगा। अब कट ऑफ क्या होगा क्या नहीं होगा वो कोई भी नहीं बता सकता है, ना ही किसी को अभी तक पता है कि कितने सारे फॉर्म जो है वो फिलअप हुए हैं और कितने स्टूडेंट्स ने जो है कौन सा कोर्स चूज़ किया है, कौन सा कॉलेज चूज़ किया है, कौन सा सब्जेक्ट चूज़ किया है, ये किसी को पता नहीं है। तो कट ऑफ के बारे में भी कोई बता नहीं सकता था।
तो जैसे बाकी सालों होता था इंट्रेंस होता था, उससे थोड़ी सी जो है एक दो साल का जो बायोडाटा निकाल के <clears throat> वहाँ से अंदाज़ा लगा जा सकता था कि कट ऑफ जो है वो क्या होगा। लेकिन इस साल जो एंट्रेंस बिल्कुल ख़त्म हुआ और ट्वेल्थ के मार्क्स के बेस पे हुआ। अगर आप देखें लास्ट ईयर का रिजल्ट, उसमें देखिए 80-90 परसेंट तो मैक्सिमम स्टूडेंट्स की परसेंटेज है। तो अब अगर उन्होंने भी भरा तो कट ऑफ ज़्यादा हो सकता है। तो इस साल भी रिज़ल्ट काफ़ी ठीक है, कुछ हद तक सही रिज़ल्ट है, तो कट ऑफ के बारे में जो है कोई नहीं बता सकता है। तो तभी मैं कह रहा था कि ये जो मेरिट बेस पे है ये डिसीजन सही नहीं है। तो बहरहाल हम देखेंगे यहाँ पे जो थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको देंगे। अगर अभी आप केमिस्ट्री की बात करें तो केमिस्ट्री में आप देखिए कितनी सारी नियर अबाउट 700 के आसपास यहाँ पे सीट्स हैं। तो हम ये बता सकते हैं कि कट ऑफ थोड़ा सा केमिस्ट्री में जो है वो कम हो जाएगा। यहाँ पे अगर आप बॉटनी में देखें, यहाँ पे लगभग फोर टू फाइव हंड्रेड के आसपास यहाँ पे सीट्स हैं। और बायोकेमिस्ट्री में अगर आप देखें 230 के आसपास सीट्स हैं और बायोटेक्नोलॉजी में ओनली 50 सीट्स हैं। तो बायोटेक्नोलॉजी में जो है वो कट ऑफ ज़्यादा हो जाएगा, केमिस्ट्री में बायोकेमिस्ट्री में उससे थोड़ा ज़्यादा, बॉटनी में उससे सॉरी बायोकेमिस्ट्री में बायोटेक्नोलॉजी से कम होगा और बॉटनी में उससे कम होगा और केमिस्ट्री में उससे कम होगा। इस तरह से कट ऑफ होगा। लेकिन ये कोई नहीं बता सकता है कि सेवेंटी परसेंट वाले सिलेक्ट होंगे, एटी परसेंट वाले, नाइन्टी परसेंट वाले। हाँ, जिन स्टूडेंट की परसेंटेज एटी प्लस है ये कह सकते हैं कि वो जो है वो सेफ जोन में है, उनके चांसेस है selection होने के, और जो उसके बिलो है उनके भी चांसेस है selection होने के। तो टेंशन आप मत लो कट ऑफ के बारे में, जो होगा सो होगा, वो जल्दी ही देखा जाएगा और selection लिस्ट आपकी भी जो है वो भी जल्दी आ जाएगी। तो फिलहाल कट ऑफ के बारे में आप इधर उधर के वीडियोस मत देखो, इससे पूछोगे उससे पूछोगे आप डीमोटिवेट हो जाओगे। कट ऑफ के बारे में आपको कोई नहीं बता सकता है कि कट ऑफ कितना होगा, वो तभी बता सकते हैं जब selection लिस्ट आ जाएगी या मेरिट लिस्ट जब आ जाएगी clusteruniversity Srinagar की, उसके बाद हम बता सकते हैं कि कट ऑफ जो है वो क्या हो जाएगा। तो चलिए वीडियो हम यहीं पे ख़त्म कर लेते हैं। कोई कन्फ्यूजन डाउट अगर है आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं।